नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। आज हमारे साथ स्टूडियो में है योगा इंस्ट्रक्टर और फिटनेस एक्सपर्ट सूरज दहिया। सूरज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो जीवन के किसी भी क्षेत्र में अगर आप सफल होना चाहते हैं तो आपको फिट रहना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन हमारी लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है जिसकी वजह से हम अपने लिए वक्त ही नहीं निकाल पाते हैं, जिसकी वजह से तनाव, अनिद्रा और मोटापे की शिकायत लोगों में आम हो गई है। लेकिन इस समस्या से किस तरह से निजात पाया जा सकता है, यही आज हम जानेंगे सूरज जी से। सूरज, अ, क्या रीज़न है, क्या वजह है कि आजकल बड़े ही नहीं बच्चे भी मोटापे का शिकार हो रहे हैं?
अ, सबसे बड़ा रीज़न है लाइफस्टाइल। आप जितना खा रहे हैं, आप उतनी फिज़िकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, तो ये एक सिंपल मैथमेटिक्स आप कह सकते हैं कि एक सिंपल मैथमेटिक्स है कि आप अगर जितना खाएंगे और खाने में भी आप जंक फूड ज़्यादा खा रहे हैं, तो आपके फैटी टिश्यूज़ जो हैं over the period of time accumulate हो जाते हैं और वो Obesity का एक रूप ले लेते हैं। आपकी फिज़िकल एक्टिविटीज़ नहीं है डे टू डे लाइफ में, तो ये एक बहुत ही अनहेल्दी लाइफस्टाइल हो जाता है। तो हम ये बच्चों में देख सकते हैं, हम यंग जनरेशन में ये शिकायत देख सकते हैं, बड़ों में भी ये शिकायत है। तो लाइफस्टाइल और फिज़िकल एक्टिविटी का ना होना एक बहुत बड़ा कारण है।
स्ट्रेस भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। जिस तरह से आप लाइफस्टाइल के बारे में बता रहे हैं कि हम लोगों की लाइफस्टाइल इस, इस तरह से हो गई है कि स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, रूटीन एकदम पूरी तरह से ख़राब हो चुका है और सेम सिचुएशन बच्चों के साथ भी अ, देखने को मिलती है। बड़ों का स्ट्रेस समझ में आता है, लेकिन बच्चों में स्ट्रेस का क्या रीज़न है?
देखिए, आपने अ, शायद नोटिस भी किया होगा कि आज की डेट में बच्चों का, बड़ों का सोने का कोई अ, एक पर्टिकुलर टाइम नहीं है। लंबे समय तक वो जगते हैं, काफ़ी समय तक फ़ोन में लगे रहना, ताकि you know some sort of entertainment. तो आप सुबह भी समय पे नहीं उठेंगे तो आपका पूरा दिन एक मिसमैनेजमेंट में जाता है। आपका खाने का समय नहीं होता टाइम पे, आपका फिज़िकल एक्टिविटी का कोई समय नहीं होता। आप स्ट्रेस में इसीलिए ही जाते हैं because आपका टाइम मैनेजमेंट विफल हो गया है, आपने टाइम को मैनेज नहीं किया और आप over the period of time, weeks by weeks by weeks, आप एक स्ट्रेस में चले जाते हैं कि I am inferior to something. क्योंकि आप सोशल मीडिया पे देखेंगे या अपने आसपास देखेंगे कोई फिट है, वो आपको मोटिवेट भी करेगा, लेकिन कुछ एक लोग जो अ, थोड़े कम करेज दिखा पाते हैं वो इन्फीरियर भी फील करते हैं इस चीज़ को लेके। तो आपको अपनी दिनचर्या इस हिसाब से रखनी है कि आप हमेशा समय से आपका सोना हो और समय से उठना हो, समय पर सात्विक भोजन आप करें।
तभी आपका लाइफस्टाइल इंप्रूव हो सकता है और स्ट्रेस से आप रिलीफ पा सकते हैं। And also physical activities must.
कई बार बिल्कुल।
हाँ,
कई बार हम लोग अपने आप से ही बहाने करते रहते हैं, अपने आप को ही रीज़न दे पाते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है या वर्कलोड इतना ज़्यादा है जिस वजह से हम रूटीन को फॉलो नहीं कर सकते। लेकिन एक हेल्दी रूटीन क्या होती है, किस तरह से होनी चाहिए?
आप अगर सुबह जल्दी नहीं उठ सकते तो फिर भी आप कोशिश कीजिए कि आप आठ बजे से पहले पहले उठ जाएं और आप सात्विक भोजन करें। स्पेसिफिकली जो Obesity से रिलेटेड जो शिकायतें हैं, आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी होना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लेकिन इंटेंसिटी होना ज़रूरी नहीं है, बट आपको फिज़िकली एक्टिव होना ज़रूरी है, क्योंकि इंटेंसिटी आप जैसे जैसे शेप अप होते जाएंगे तो आप इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं। अगर हम स्टार्टिंग में इंटेंसिटी बढ़ा देते हैं किसी भी फिज़िकल एक्टिविटी की तो इंजरीज़ के भी चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो आप सात्विक भोजन करें, अपनी कैलोरीज़ को आप आ, किसी न्यूट्रिशनिस्ट की हेल्प से आप कैलोरीज़ को आ, आप चेक कर सकते हैं कि मुझे कितनी कैलोरीज़ चाहिए मेरी बॉडी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से, मेरे लेवल के हिसाब से, और आपको फिज़िकल एक्टिविटी उस हिसाब से कितनी करनी है। तो ये एक पर्टिकुलरली एक आप कह सकते हैं एक अप्रोच है Obesity को काउंटर करने की।
अ, योग के बारे में हम यहाँ बात करें तो अ, कौन सा योगासन हम यहाँ पर कर सकते हैं? योग किस तरह से अ, मोटापे को दूर करने में मदद कर सकता है?
योगा जो है वो ट्रेडिशनली सबसे स्पेसिफिक आप कह सकते हैं साइंस है to counter these kind of things, ना सिर्फ obesity but everything related to human body and emotions. हम बात कर रहे हैं Obesity की, तो आप जो आसनास कर सकते हैं Obesity को काउंटर करने के लिए, जैसे कि उत्तनासना, पश्चिम उत्तनासना, कुंभक आसना, परिवृत्ता त्रिकोण आसना, आप वीरभद्रासन कर सकते हैं, आप सूर्य नमस्कार ज़रूर करें। सूर्य नमस्कार एक कॉम्बिनेशन है different different types of asanas, forward back bending and ये आपकी पूरी बॉडी को हेल्प करता है एक्टिव रहने में। तो आपकी पूरी बॉडी इंडल्ज होती है सूर्य नमस्कार में। आप कर सकते हैं नौका आसना कर सकते हैं आप, आप सर्वांग आसना कर सकते हैं, बहुत सारे आसन हैं जो आप कर सकते हैं Obesity को काउंटर करने के लिए। बट आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप अपने लेवल के हिसाब से एक्टिविटी को चूज़ करें।
ओके। और अ, साथ में हम यहाँ पे डाइट भी जानना चाहेंगे कि अ, डाइट किस तरह से होना चाहिए, क्योंकि आप आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी उस तरह से नहीं है, तो डाइट कैसी होनी चाहिए?
जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप किसी न्यूट्रिशनिस्ट की हेल्प से या अगर आपने रिसर्च की है इस चीज़ पे आपको जाना है, तो आप एक चीज़ समझ लीजिए कि आपको उतनी कैलोरीज चाहिए जितनी कि आप अपने सिस्टम को एक्टिव रखने के लिए आपकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। Then आपकी फिज़िकल एक्टिविटी कितनी है, then वो रिक्वायरमेंट है कैलोरीज की, ओके। आपके सिस्टम को चलने के लिए जो रिक्वायरमेंट है वो, आपकी जो एक्टिविटी लेवल है वो। Then आप डिसाइड कीजिए कि आपका जो गोल है वो फैट लॉस है, आपको Obesity से निजात पाना है, तो आप स्पेसिफिक आप कह सकते हैं 500 टू 700 कैलोरीज उसमें से डिडक्ट कीजिए, ताकि आप एक ऐसे स्केल पे आप आएँ कि आप अपनी फिज़िकल एक्टिविटी भी कर रहे हैं और आपकी रिक्वायरमेंट है जो भोजन की, वो भी आप आप नपी तुली हिसाब से देख पा रहे हैं। क्योंकि अगर आप इस चीज़ को स्केल नहीं करेंगे तो आप गेस वर्क करेंगे कि मैं हाँ इतना खा रहा हूँ, या इसमें हो सकता है आप बहुत ज़्यादा खा लें, आप हो सकता है बहुत कम खाएं, तो उस चीज़ को, भोजन को स्केल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
अ, अक्सर अ, लोग इस तरह की शिकायत करते हैं कि अ, बाहर का खाना बंद कर दिया है, घर पे ही खाते हैं, बावजूद एक्सरसाइज करते हैं, डाइट फॉलो करते हैं, लेकिन Weight Loss नहीं होता।
हम्म हम्म।
उसके पीछे क्या रीज़न है?
उसका कारण है मेटाबॉलिक प्रोसेस का स्लो हो जाना। ऐसा बहुत कॉमन है जब लोग बहुत सारा खाना खा रहे हैं, जंक फूड खा रहे हैं, बहुत कुछ खा रहे हैं, बट एकदम से वो खाना बिल्कुल बंद कर देते हैं और बहुत कम खाना कर देते हैं। उनको लगता है कि अब मैं बिल्कुल कम खाऊंगा या बिल्कुल कम खाऊंगी तो मेरा फैट लॉस होएगा। वो कुछ वीक्स तक वो चीज़ पैटर्न फॉलो होता है, देन होता क्या है कि आपका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है। तो आपको ऐसा नहीं है कि आपको बहुत कम खाना है, आपको रिक्वायरमेंट इतनी है कि आप फैट लॉस कर पाएँ, बट आपको खाना कम नहीं खाना है, आपको सही खाना खाना है सही समय पे। ये समझना बहुत ज़रूरी है।
वो सही समय क्या है?
जैसे कि ये बॉडी वेट पे, एज पे डिपेंड करता है, क्योंकि हर एक की बॉडी डिफरेंट है और वो खाने को भी डिफरेंट प्रोसेस करती है। जैसे मान लीजिए किसी को हम सुबह एक बैलेंस डाइट देते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट कोई, तो सुबह किसी को हाई फैट्स ज़्यादा उसकी बॉडी एब्जॉर्ब कर पाती है, कार्बोहाइड्रेट से वो ज़्यादा लथार्जिक लथार्जिक हो जाते हैं, किसी को कार्बोहाइड्रेट्स लेना ज़रूरी हो जाता है। तो ये डिपेंड करता है individual to individual, but at least आपको तीन से चार टाइम खाना ही चाहिए। योगा में तीन समय बताए गए हैं जो भोजन के लिए आवश्यक हैं, तो आपको तीन समय तो खाना ही चाहिए।
अच्छा।
हाँ जी।
ब्रेकफास्ट कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? कई बार ब्रेकफास्ट स्किप कर देते हैं और अ, कई लोग डिनर स्किप कर देते हैं, तो वो किस तरह से होना चाहिए मैनेज?
देखिए, अगर आपका टाइम मैनेजमेंट सही है, ठीक है, तो आप ब्रेकफास्ट आप अर्ली उठ के आप ब्रेकफास्ट कीजिए, अपना व्यायाम, अपना ध्यान करके, अपना आसना करके आप ब्रेकफास्ट ज़रूर कीजिए। ब्रेकफास्ट इज़ द, आप कह सकते हैं स्टेपल है आपकी डाइट में। आप ब्रेकफास्ट कभी मत मिस कीजिए, क्योंकि आपको दिन भर वो कैलोरीज चाहिए, वो न्यूट्रिशन चाहिए परफॉर्म करने के लिए, चाहे आपका ऑफिस का काम है या फिर आपका फील्ड का काम है, तो आपको वो कैलोरीज हेल्प करेंगे एनर्जाइज्ड रखने में। देन आपका लंच हो गया, देन आपका डिनर हो गया। ये तीन टाइम आप कभी भी मिस मत कीजिए अपना भोजन, क्योंकि ये आपकी सिस्टम की रिक्वायरमेंट है। आप सिर्फ एक्टिविटी करने के लिए एनर्जी नहीं चाहिए आपको, आपके ऑर्गन्स को भी परफॉर्म करने के लिए एनर्जी चाहिए, आपके हॉर्मोन्स को भी एनर्जी चाहिए परफॉर्म करने के लिए। सो, ये चीज़ों को ध्यान रखना ज़रूरी है। तो ये जो वहम हो जाता है लोगों को कि खाना नहीं खाएंगे तो फैट लॉस हो जाएगा, उनका नुकसान भी होता है।
तो आप यंगस्टर्स को अंत में सूरज क्या टिप्स देना चाहोगे ताकि वो अपने आप को हेल्दी भी रख पाएँ और प्लस Obesity से भी अपने आप को बचाएं?
जो यंगस्टर्स हैं उनके पास सबसे बड़ा बेनिफिट है एज, एज फैक्टर। बहुत ही यंग है, उनके पास ज़्यादा एनर्जी है, उनके पास आ, आप कह सकते हैं कि आप इंटरनेट से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वो ले सकते हैं। तो मैं उनको यही कहूँगा कि physical activity is number one. आप फिज़िकल एक्टिविटी आपकी ज़रूर होनी चाहिए। आप बिगिनर हैं तो आप आ, आप उस लेवल के हिसाब से कम एक्टिविटी कीजिए, देन धीरे धीरे उसकी इंटेंसिटी इंक्रीज की इंटेंसिटी इंक्रीज़ कीजिए। तो आप समय पे देखेंगे कि आपका समय पे खाना भी हो पाएगा, क्योंकि आप एक्टिविटी करेंगे तो आपको भूख भी लगेगी, तो आप सही खाना भी खाएंगे, सही न्यूट्रिशन भी खाएंगे, तो उसका फ़ायदा बहुत जल्दी यंगस्टर्स को दिखने लग जाता है।
चलिए सूरज, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए और इतने सारे आपने टिप्स दिए हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और इसी के साथ हमारे खास कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए janbhawanatimes.